हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे, ठीक है, अमीनो एसिड्स के बारे में पढ़ेंगे। मैंने बायोकेमिस्ट्री के जो और टॉपिक्स हैं, प्रोटीन्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, उन सबके वीडियो अपलोडेड हैं, बट अमीनो एसिड के ऊपर मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया था, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों का हरियाणा का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है, तो मुझे लगा इसके ऊपर वीडियो आपको प्रोवाइड कराना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं अमीनो एसिड्स, ठीक है। अमीनो एसिड्स जो होते हैं ये, ठीक है, प्रोटीन्स जो होते हैं, देखो प्रोटीन्स जो होते हैं ना वो अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, ठीक है। तो ये बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं किसके? प्रोटीन्स के। तो अमीनो एसिड्स का क्लासिफिकेशन देखते हैं। तो अमीनो एसिड्स होते हैं, इसमें होते हैं ब्रांच चेन अमीनो एसिड्स होते हैं। तो अमीनो एसिड के बारे में ऐसे ही क्वेश्चन आता है, जैसे पूछ लेंगे इसेंशियल अमीनो एसिड कौन से हैं, नॉन इसेंशियल कौन से हैं, ठीक है, एसिडिक कौन से हैं, बेसिक कौन से हैं, या सेमी इसेंशियल कौन से हैं, सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड कौन से हैं, इस टाइप से ही क्वेश्चन आते हैं। तो हमें इन सब के एग्जाम्पल्स ही याद करने होते हैं, ओके। तो क्लासिफिकेशन देखते हैं। तो ब्रांच चेन अमीनो एसिड्स होते हैं, इसमें कौन कौन से होते हैं, तो ये नाम आपको याद करने हैं। ब्रांच चेन अमीनो एसिड्स में आते हैं कौन कौन से, वैलीन, ल्यूसिन और आइसोल्यूसिन आते हैं, ठीक है। इसको आप कैसे भी करके वी आई एल या एल आई वी कैसे भी करके आप लोग याद रख सकते हैं। वैलीन, ल्यूसिन और आइसोल्यूसिन जो है ये ब्रांच चेन अमीनो एसिड में आते हैं, ठीक है। फिर है neutral sulphur containing amino acid. तो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड बहुत बार पूछते हैं, इसमें कौन कौन से आते हैं, ठीक है। सल्फर कंटेनिंग में आते हैं सिस्टीन और मिथियोनिन जो होते हैं सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड होते हैं। फिर है न्यूट्रल हाइड्रोक्सिल अमीनो एसिड, मतलब जिसमें ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होता है, hydroxyl group containing amino acid में आते हैं सीरीन और थ्रियोनिन आ जाएगा। फिर है न्यूट्रल एरोमेटिक अमीनो एसिड। तो एरोमेटिक अमीनो एसिड में फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन और ट्रिप्टोफन, ठीक है। तो आपको ये तीनों याद रखने हैं, फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन और ट्रिप्टोफन जो है ये एरोमेटिक अमीनो एसिड में आते हैं, ठीक है। टायरोसिन क्या होता है, पैराहाइड्रोक्सी फिनाइल एलेनिन होता है टायरोसिन। नेक्स्ट है जैसे neutral heterocyclic amino acid. Heterocyclic amino acid मतलब इनके अंदर हिट्रोसाइक्लिक रिंग प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो जैसे ट्रिप्टोफन है, ट्रिप्टोफन के अंदर क्या है, इसके अंदर इंडोल रिंग प्रेजेंट है। ट्रिप्टोफन इसमें एरोमेटिक अमीनो एसिड में आता है और इसके अंदर हिट्रोसाइक्लिक रिंग भी प्रेजेंट है, कौन सी, इंडोल रिंग होती है। और एक प्रोलाइन होता है, प्रोलाइन जो होता है ये क्या होता है, देखो इसमें amino group enters in the ring formation being alpha imino acid. So proline is an alpha imino acid rather than alpha amino acid, ठीक है। प्रोलाइन क्या होता है, ये इमिनो एसिड होता है। तो ऐसे भी आता है कौन सा जो है वो इमिनो एसिड है, तो प्रोलाइन होता है इमिनो एसिड, ठीक है।
नेक्स्ट है बेसिक अमीनो एसिड, ठीक है। बेसिक अमीनो एसिड में कौन कौन से एग्जांपल्स आ जाते हैं, तो देखिए बेसिक अमीनो एसिड का थोड़ा सा देख लेते हैं। इनमें होता है टू और मोर एन एच ग्रुप और nitrogen atom that act as base, ठीक है, that is can bind protons. तो फिजियोलॉजिकल पीएच पे जो बेसिक अमी ये जो बेसिक अमीनो एसिड्स होते हैं ये होते हैं पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है, फिजियोलॉजिकल पीएच पे। तो बेसिक अमीनो एसिड्स के एग्जाम्पल्स आपको याद करने हैं, एच ए एल से हम इसको याद कर सकते हैं। इसमें आता है लाइसिन, एर्जिनिन और हिस्टिडिन आता है, ठीक है। एर्जिनिन के अंदर ग्वानिडो ग्रुप भी प्रेजेंट होता है। तो बेसिक अमीनो एसिड में हो गए एर्जिनिन, ये हिस्टिडिन हो गया, एर्जिनिन हो गया और लाइसिन हो गया, ओके, ये तीन हो गए बेसिक। अब एसिडिक अमीनो एसिड तो आपको पता ही है, एस्पार्टिक एसिड है, ग्लूटामिक एसिड है, ये क्या होते हैं, ये होते हैं एसिडिक अमीनो एसिड होते हैं, ठीक है। तो फिजियोलॉजिकल पीएच पे जो एसिडिक अमीनो एसिड होते हैं ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है। बेसिक अमीनो एसिड तो पॉजिटिवली चार्ज थे और जो एसिडिक है वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है। तो इसमें एस्पार्टिक एसिड जो आता है इसको एस्पार्टेट भी बोलते हैं और ग्लूटामिक एसिड आता है इसे ग्लूटामेट भी बोलते हैं, ठीक है। और इनके जो ये अमाइड फॉर्म होते हैं एस्पेराजीन और ग्लूटामिन, ये एस्पेराजीन और ग्लूटामिन क्या है, they are amide form of aspartate and glutamate in which side chain C O H groups present होते हैं, ठीक है। तो बस आपको सिर्फ इनके एग्जांपल्स याद करने हैं। एसिडिक के कौन कौन से हो गए, एस्पार्टिक एसिड हो गया, ग्लूटामिक एसिड हो गया, ये हो गए। और बेसिक के हो गए हिस्टिडिन हो गया, आर्जिनिन हो गया और लाइसिन हो गया। अब नेक्स्ट है इसमें classification according to polarity of side chain, मतलब पोलर अमीनो एसिड है कौन से हैं, नॉन पोलर कौन से हैं, ठीक है। पोलर में क्या होगा, आर चेन जो है, तो देखिए अमीनो एसिड जो होते हैं, जैसे इसमें ये कार्बन है, इसमें एक तरफ तो ये N H two group present होता है, एक तरफ C O O H group present होता है, ठीक है, एक तरफ हाइड्रोजन एटम है, एक तरफ होता है ये आर ग्रुप, ठीक है। अब ये जो आर साइड चेन है ना, इसके इसके मतलब ये इसमें कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है उसके ऊपर होते हैं ये कि देखो we in which R contain polar hydrophilic group. अगर ये आर जो है पोलर हाइड्रोफिलिक ग्रुप है तो क्या करेंगे, so can form hydrogen bond with O H, इसलिए अमीनो एसिड होते हैं ये पोलर अमीनो एसिड्स होते हैं। तो इसमें कौन कौन से अमीनो एसिड्स आते हैं, तो इसमें वही आगे देखो ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है जिसमें, तो मैंने आपको बता दिया ओ एच ग्रुप किस किस में है, सीरीन, थ्रियोनिन और टायरोसिन, इन तीनों में ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है। और एस एच मतलब सल्फर कंटेनिंग में इसमें सिस्टीन आ गया। अमाइड ग्रुप किस में प्रेजेंट है, ग्लूटामिन और एस्पेराजीन है। एन एच टू ग्रुप या नाइट्रोजन एक्ट एज बेस मतलब बेसिक अमीनो एसिड, अभी हमने देखा कौन कौन से थे, हिस्टिडीन, लाइसिन और एर्जिनिन, ये बेसिक में आते हैं। और कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट है मतलब एसिडिक अमीनो एसिड में एस्पार्टिक एसिड और ग्लूटामिक एसिड आते हैं। तो ये एग्जाम्पल्स ही पूछते हैं तो आपको यही याद रखने हैं, ठीक है। Next non polar amino acid में क्या है, जो इसमें जो आर ग्रुप होता है वो होता है alkyl hydrophobic group which can not enter in hydrogen bond formation, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिक होते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं करते। तो इसमें कौन कौन से आते हैं, जैसे glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, phenylalanine, tryptophan, proline या मिथियोनिन, ये सब आते हैं नॉन पोलर के अंदर आते हैं। फिर एक आता है न्यूट्रिशनल क्लासिफिकेशन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड्स, ठीक है। तो इसेंशियल कौन कौन से होते हैं, इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं the amino acid can not be formed in the body, ये अमीनो एसिड्स जो है बॉडी में फॉर्म नहीं होते, can not be formed in the body and so it is essential to be taken in diet, ठीक है। इसीलिए इनको बोलते हैं इसेंशियल अमीनो एसिड, मतलब ये बॉडी में फॉर्म नहीं होते, इनको डाइट में लेना पड़ता है। तो इनकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, ये अफेक्ट करते हैं growth, health and protein synthesis को, ठीक है। ये इसेंशियल अमीनो एसिड के नाम आपको याद करने हैं, यही एग्जाम में क्वेश्चन आता है, चार ऑप्शंस आ जाएंगे तो पूछ लेते हैं कौन सा इसेंशियल अमीनो एसिड है इसमें से, कौन सा नहीं है। तो आपको ये सारे नाम याद रखने हैं। इसमें methionine, threonine, tryptophan, valine, isoleucine, leucine, arginine, histidine and phenylalanine ये है। तो इसको देखो, आपको वैसे पता ही होगी, इसकी ट्रिक आप सबको आती होगी। ये है private team hall always argue never tires, ठीक है। देखो ये है प्राइवेट टीम हॉल, तो आपको पहले तो ये याद करना है। तो इसमें पी से है फिनाइल एलेनिन, वैलिन, फिर है ट्रिप्टोफन, फिर है थ्रियोनिन, फिर इसमें हो जाएगा आइसोल्यूसिन, मिथियोनिन, इसमें आ जाएगा फिर हिस्टिडिन आ जाएगा, आर्जिनिन आ जाएगा, इसमें ल्यूसिन हो जाएगा, ठीक है, ये ल्यूसिन आ जाएगा इसके अंदर। तो ये सारे के सारे इसमें क्या है, ये ये हैं इसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं। तो इसमें देखो एक लाइन और लिखी हुई है, ऑलवेज आर्ग्यू नेवर टायर्स, पता है क्यों लिखा हुआ है ऑलवेज आर्ग्यू, मतलब कि इसमें आर्जिनिन आएगा, ए आर से ना, तो इसमें कौन सा आएगा, आर्जिनिन आएगा, ना कि एक और था ना एस्पेराजिन, कभी उसको जो एस्पार्टे एस्पार्टेट देखे तो उसको मतलब कंफ्यूजन होए तो वो नहीं आएगा, इसमें कौन सा आएगा, आर्जिनिन। नेवर टायर्स मतलब टायरोसिन नहीं आएगा इसमें, ठीक है, ये टाई से बन रहा है ना, तो इसमें टायरोसिन नहीं आएगा, इसमें थ्रियोनिन आ रहा है ना, थ्रियोनिन और टायरोसिन में कंफ्यूजन होए तो, तो टायरोसिन तो किस में आ जाएगा, नॉन इसेंशियल में, और थ्रियोनिन आएगा इसेंशियल में। तो ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। और क्या है इसमें, ये हो गया हमारा। अब है सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड्स। तो अब ना ये सेमी इसेंशियल का भी थोड़ा सा पूछने लगे हैं। सेमी इसेंशियल का भी क्वेश्चन अभी एक पेपर था, किसमें एक क्वेश्चन था सेमी इसेंशियल का, तो ये देखो these are formed in the body but not in sufficient amount for body requirement specially in childrens, ठीक है। ये बॉडी में बनते तो हैं बट इतनी अमाउंट में, सफिशिएंट अमाउंट में नहीं बनते कि बॉडी की रिक्वायरमेंट्स जो होती है ना उसके अकॉर्डिंग, मतलब इतनी सफिशिएंट अमाउंट में नहीं बनते, स्पेशली इन चिल्ड्रंस में। तो इसके एग्जांपल्स इंपॉर्टेंट है एर्जिनिन और हिस्टिडिन। तो मेरे से एक कमेंट में भी एक बच्चे ने पूछा था कि मैम ये सेमी इसेंशियल का एग्जांपल, ठीक है, तो आप लोग अगर वीडियो देख रहे हैं तो ध्यान से देख लेना, सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड में एर्जिनिन आता है और हिस्टिडिन आता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, हिस्टिडिन और आर्जिनिन जो है ये सेमी इसेंशियल में आते हैं। फिर नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड्स आ जाएंगे, इसमें जो बच गए ना, जो इनको छोड़ के जो अमीनो एसिड्स है वो नॉन इसेंशियल में है, इनको याद करने की जरूरत नहीं होती। They are rest of the amino acid that are formed in the body in amount and for adults and childrens, ठीक है। तो नॉन एसेंशियल होते हैं, बॉडी में बन जाते हैं, इसलिए उनको डाइट में लेने की जरूरत नहीं होती। तो इसमें जो बाकी के बच गए वो आ जाएंगे glycine, alanine, serine, cysteine, tyrosine, proline, aspartic acid, glutamic acid, ये नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं, ठीक है। टायरोसिन आ गया ना नॉन एसेंशियल में, तो आपको ध्यान रखना, आप बस इसेंशियल के नाम याद रख लेना और नो ये सेमी इसेंशियल के नाम याद रख लेना बस, बाकी के याद रखने की जरूरत नहीं है, वो फिर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम कर लेते हैं। नेक्स्ट है मेटाबॉलिक क्लासिफिकेशन, मतलब इसमें जैसे कीटोजेनिक अमीनो एसिड होते हैं और ग्लूकोजेनिक, इस टाइप से जो क्लासिफिकेशन है ना उसे बोलते हैं मेटाबॉलिक क्लासिफिकेशन। तो इसमें कौन से आते हैं, इसमें आ जाएंगे अकॉर्डिंग टू मेटाबॉलिक और degradation product of amino acids they may be. तो इसमें जो मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिक या डिग्रेडेशन प्रोडक्ट, मतलब अमीनो एसिड जब डिग्रेड होते हैं तो क्या बनता है, तो उसमें होते हैं कीटोजेनिक होते हैं, mixed ketogenic and glucogenic amino acid, एक होते हैं ग्लूकोजेनिक, तीन टाइप है, ठीक है। तो कीटोजेनिक अमीनो एसिड्स जो है इनके डिग्रेड, इन अमीनो एसिड के डिग्रेडेशन से कीटोन बॉडीज फॉर्म होती है, ठीक है, विच गिव कीटोन बॉडीज, ठीक है। तो इसमें दो आते हैं, कीटोजेनिक में आते हैं लाइसिन और ल्यूसिन, ये दो ही प्योर कीटोजेनिक है। कौन से, लाइसिन और ल्यूसिन, दो ही प्योर कीटोजेनिक हैं। और जो मिक्स्ड है ketogenic and glucogenic amino acids हैं, मतलब ये मिक्स्ड हैं, तो इसमें ये क्या करते हैं, which give both ketone bodies and glucose, दोनों ही फॉर्म होते हैं। तो इसमें आइसोल्यूसिन, फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन और ट्रिप्टोफन चार आते हैं। आइसोल्यूसिन आ गया, फिनाइल एलेनिन आ गया, टायरोसिन आ गया और ट्रिप्टोफन आ गया, ओके। अब रह गए ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड्स, ठीक है। ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड्स क्या बनता है, इनके डिग्रेडेशन से क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है, ठीक है। तो ग्लूकोजेनिक में बाकी के जो बच गए अमीनो एसिड्स हैं, ठीक है, जैसे जो भी बच गए ग्लाइसिन है, एलेनिन है, जो भी सारे जो रिमेनिंग है वो सब इसमें ग्लूकोजेनिक में आ जाएंगे। They include rest of amino acid, these amino acid by catabolism yields product that enter in glycogen and glucose formation, ठीक है। तो इन अमीनो एसिड से क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है by the process of gluconeogenesis, ठीक है। ग्लूकोनियोजेनेसिस में क्या होता है, ग्लूकोज की फॉर्मेशन होती है ना, तो नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स से, तो ये जो अमीनो एसिड होते हैं ग्लूकोज की फॉर्मेशन करते हैं। तो ये जो है इनको बोलते हैं ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड्स बोलते हैं। तो ये अमीनो एसिड के बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, और हाँ अब मैं ना आपको पीडीएफ का लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दिया करूँगी, ठीक है। इसका लिंक है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूँगी। Okay, thank you.